नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम है सतीश और आपका बहुत बहुत स्वागत है आज के इस नए वीडियो में। तो मेरे हाथ में ये फ्रेंड्स Apple watch series 9 का कॉपी क्लोन वर्जन, ठीक है। तो आज के इस वीडियो में मैं आपको बताऊंगा कि इसको phone के साथ कैसे connect करना है, how to connect series 9 clone smart watch to phone. तो आज के इस वीडियो में आपको यही पता चलने वाला है। तो फ्रेंड्स वीडियो को लास्ट तक जरूर देखिएगा, स्टेप बाय स्टेप आपको पता चल जाएगा कि आप इसमें कॉल कैसे कर सकते हैं, whatsapp का फेसबुक का मैसेज कैसे ले सकते हैं, ऐप से कैसे connect करते हैं, उसके बाद आपको फोटो कैसे लगाना है, इस पे सब कुछ यहाँ पे आपको पता चलने वाला है। तो वीडियो को लास्ट तक जरूर देखिएगा और वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक जरूर कर दीजिएगा और चैनल को भी सब्सक्राइब कर सकते हैं आप। फ्रेंड्स वीडियो स्टार्ट करने से पहले एक बात और बता दूं, इसका कल ही अनबॉक्सिंग किया है और रिव्यू किया है, इसके सारे सेटिंग्स और फीचर्स के बारे में कल मैंने आपको बताया है अनबॉक्सिंग वीडियो में, तो जाके आप देख सकते हैं, लिंक डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा आपको, ठीक है। तो ये जो smartwatch है फ्रेंड्स, कॉलिंग smartwatch है। तो कॉलिंग smartwatch दो तरीके से आपके phone के साथ connect होता है। एक तो डायरेक्टली connect हो जाएगा जिसमें आप कॉलिंग फीचर का, एआई वॉइस का यूज कर पाएंगे, ठीक है। दूसरा आपको ऐप से connect करना पड़ेगा, तभी आप whatsapp का, फेसबुक का मैसेज या फिर अपना यहाँ पे फोटो लगा पाएंगे। ये सारी फैसिलिटीज आपको ऐप से connect करने के बाद मिलती है, ठीक है। तो ये कॉलिंग वाली जो स्मार्ट वॉचेस होती हैं दो तरीके से connect होती हैं। मैं अपना phone ले लेता हूँ यहाँ पे, ठीक है फ्रेंड्स, मैं आपको दिखाना चाहता हूँ। यहाँ पे देखिए हमने ब्लूटूथ को ऑन किया, यहाँ पे ऑन करने के बाद यहाँ पे जो स्कैन है स्टार्ट हो गया, लेकिन अभी कोई भी यहाँ पे, अ, स्कैन नहीं कर पा रहा है, अवेलेबल डिवाइस में कुछ भी नहीं दिखा रहा है, ठीक है। तो यहाँ पे देखिए नो डिवाइस फाउंड लिख के आ रहा है। क्यों आ रहा है? क्योंकि फ्रेंड्स हमने यहाँ पे इसका ऐप भी डाउनलोड नहीं किया है अभी, और यहाँ पे हमने इसका जो डुअल मोड का फीचर है उसको ऑन नहीं किया, इसलिए connect नहीं हो रहा है। तो सबसे पहले डायरेक्टली connect करने के लिए आपको डुअल मोड का जो फीचर है उसको ऑन करना पड़ेगा। तो यहाँ पे आपको मिल जाता है डुअल मोड का फीचर, ठीक है। जैसे ही हम इसको ऑन करेंगे उसके बाद स्कैन करेंगे तो यहाँ पे जो अवेलेबल डिवाइस में हमारा शो करने लग जाएगा हमारे smartwatch का नाम। देखिए ये जो ऐप का नाम है यहाँ पे शो कर रहा है डेली फिट, ठीक है। और यहाँ पे शो कर रहा है सीरीज 9 जो हमारे smartwatch का नेम है, ठीक है। तो ये जो ऊपर वाला connect होगा ये डायरेक्टली connect होगा आपको म्यूजिक के लिए, आपको ब्लूटूथ कॉलिंग के लिए, इस सब के लिए, ठीक है। और यहाँ पे जो ये सीरीज 9 शो कर रहा है वो आपके ऐप से connect होगा। जब यहाँ पे हम क्लिक करेंगे तो यहाँ पे देखिए app needed to use this device का ऑप्शन आ रहा है, ठीक है। तो इसको हम कैंसिल करेंगे, इसको पेयर करने से कोई फायदा है नहीं, हमको इसको पेयर करना है सबसे पहले, ठीक है। सबसे पहले इसको connect कीजिएगा और यहाँ पे क्लिक करने के बाद आपको यहाँ पे पेयर कर देना है, तो ये connect हो जाएगा, ठीक है फ्रेंड्स। Connect हो जाने के बाद जो आप जो कॉलिंग फीचर का यूज कर पाएंगे, यहाँ पे आप साउंड घटा बढ़ा सकते हैं, सब काम कर सकते हैं। यहाँ पे अगर मैं आपको यहाँ पे कॉल करके दिखाऊं तो यहाँ पे हमारी कॉलिंग जो फीचर है वो ऑन हो गई है, हम आ-, आसानी से यहाँ से कॉल कर पाएंगे, हमको यहाँ पे कोई प्रॉब्लम नहीं होगी, ठीक है फ्रेंड्स। और यहाँ पे मैं आपको कॉल करके दिखाऊँ, यहाँ पे मैसेज है, यहाँ पे उसके बाद हमको यहाँ पे जो है कॉल का डायल का ऑप्शन यहाँ पे मिल जाता है। डायल पे क्लिक करेंगे, 1 2 3 पे कॉल करेंगे तो यहाँ पे देखिए हमारे phone में जो है कॉल लगना स्टार्ट हो गया है, ठीक है। आप यहाँ से देख सकते हैं। तो कुछ इस तरीके से इस तरीके से आप phone लगा सकते हैं किसी को भी। अगर आप phone से अपने मोबाइल से कॉल लगाते हैं तो smartwatch में शो नहीं करता है। बहुत सारे smartwatch में शो करता है, लेकिन ये सीरीज 9 का जो smartwatch है यहाँ पे शो नहीं करता है। आप देख लीजिए कुछ भी शो नहीं कर रहा है। और भी मेरे पास बहुत सारे smartwatch है, बहुत सारे smartwatch के ऊपर मैंने वीडियो बनाया है कॉलिंग smartwatch के ऊपर, सब में शो करता है। जब हम phone लगाते हैं अपने स्मार्टफोन से तो smartwatch में भी शो करता है, लेकिन जब हम phone से ही कॉल लगा रहे हैं तो smartwatch में शो करने की कोई ज़रूरत वैसे पड़ती नहीं है। इसमें नहीं कर रहा है तो कोई दिक्कत नहीं है, लेकिन phone आएगा तो आपके smartwatch में शो करेगा, कोई आपको यहाँ पे प्रॉब्लम नहीं आएगी, ठीक है। आप जब कॉल करेंगे तो लग जाएगा आराम से, ठीक है फ्रेंड्स। तो डायरेक्टली connect करने के बाद फ्रेंड्स आप कॉलिंग फीचर का तो आसानी से यूज़ कर पाएंगे, लेकिन आप यहाँ पे फोटो नहीं लगा सकते हैं। व्हाट्सएप का, फेसबुक का मैसेज जो है आपके smartwatch में नहीं आएगा जब तक आप ऐप से इसको connect नहीं करेंगे, ठीक है। तो चलिए अब ऐप से connect करते हैं। जैसे ही हम क्लिक करते हैं, मेनू को खोलते हैं, तो सबसे ऊपर ही आपको यहाँ पे दिख जाता है क्यूआर कोड का ऑप्शन, ठीक है। तो सबसे पहले हमको क्यूआर कोड खोल लेना है ताकि हमको ऐप को इंस्टॉल कर सके, डाउनलोड कर सकें। क्यूआर कोड निकालने के बाद फ्रेंड्स अपने phone में जो है क्रोम ब्राउजर को ओपन करना है, ठीक है। और यहाँ पे आपको मिल जाएगा कैमरे का एक लोगो, यहाँ पे आपको क्लिक करना है। क्लिक करने के बाद फ्रेंड्स आपका कैमरा खुल जाएगा और कुछ इस तरीके से आपको स्कैन कर लेना है। यहाँ पे देखिए वेबसाइट दिखा रहा है, उसके बाद आपको यहाँ पे सर्च पे क्लिक कर देना है। जैसे ही आप सर्च पे क्लिक कीजिएगा फ्रेंड्स तो यहाँ पे जो है आपका ऐप खुल के आ जाएगा आपके सामने, जिस ऐप से ये smartwatch connect होता है, ठीक है फ्रेंड्स। देखिए डायरेक्टली लेके चला गया है गूगल प्ले स्टोर पे और यहाँ पे ये शो कर रहा है ये ऐप जो हमने पहले से ही डाउनलोड करके रखा है ताकि वीडियो बनाने में आसानी हो, ठीक है फ्रेंड्स। तो चलिए हम इसको ओपन करते हैं। ओपन करने के बाद फ्रेंड्स यहाँ पे आपको बोल रहा है जो प्राइवेसी पॉलिसी है उसको एग्री करने के लिए, तो चलिए इसको एग्री कर देते हैं। आप पढ़ना चाहे तो पढ़ भी सकते हैं। उसके बाद यहाँ पे जो है आपको नियरबाय डिवाइस को अलाउ करना ही पड़ेगा, ठीक है फ्रेंड्स, नहीं तो connect नहीं होगा, तो अलाउ कर देते हैं। और यहाँ पे फ्रेंड्स आप देख सकते हैं जो परमिशंस है उसकी ज़रूरत पड़ेगी, तो यहाँ पे बोल रहा है लोकेशन का, ब्लूटूथ का, सबका परमिशंस आपको देना पड़ेगा, तो इसको ओके कर देते हैं कि हम परमिशन दे देंगे, ठीक है फ्रेंड्स। उसके बाद देखिए कुछ इस तरीके से आपका जो इंटरफेस दिखेगा आपके ऐप का, जो हमने डेली फिट नाम का जो ऐप यूज़ किया है, डाउनलोड किया है, ठीक है फ्रेंड्स। उसके बाद यहाँ पे डिवाइस पे आपको सिंपली क्लिक करना है। क्लिक करने के बाद यहाँ पे देखिए सारी सेटिंग्स दिख जाएंगी आपको। उसके बाद फ्रेंड्स आपको यहाँ पे connect का ऑप्शन दिख रहा होगा, तो सिंपली connect पे आपको क्लिक कर लेना है। जैसे ही आप connect पे क्लिक करेंगे फ्रेंड्स तो यहाँ पे बोलेगा कि लोकेशन का परमिशन दे दीजिए, तो हम यहाँ पे दे देते हैं लोकेशन का परमिशन, ठीक है। फिर से आपको दोबारा वहीं पे क्लिक करना है। क्लिक करने के बाद यहाँ पे जो है सर्चिंग स्टार्ट हो जाएगी और हमारा जो smartwatch का नाम यहाँ पे आ गया है, आप देख सकते हैं सीरीज 9 करके। तो फ्रेंड्स अगर आपका यहाँ पे सीरीज 9 सर्च में नहीं आ रहा है तो सबसे पहले आपको क्या करना है कि डायरेक्टली जो मैंने बताया है कॉलिंग फीचर के लिए कैसे आपको ब्लूटूथ को connect करना है अपने smartwatch से डुअल मोड को ऑन करके, वो पहले आपको कर लेना है, तभी यहाँ पे सीरीज 9 आपका सर्च में आ जाएगा, तुरंत आ जाएगा, ठीक है फ्रेंड्स। तो चलिए यहाँ पे क्लिक करते हैं। जैसे हम क्लिक करेंगे तो यहाँ पे जो है आपको आंसर देने के लिए बोल रहा है, तो आंसर कर देते हैं। करने के बाद फ्रेंड्स यहाँ पे जो है स्टार्ट पेयरिंग हो रहा है, तो यहाँ पे स्टार्ट पेयरिंग पे क्लिक कर देंगे। Searching for device please wait.
तो यहाँ पे सर्च कर रहा है, ठीक है, और यहाँ पे हमारा पेयर हो जाएगा। यहाँ पे कनेक्टिंग होने लग गया है, आप देख सकते हैं, ठीक है। तो यहाँ पे पेयर का ऑप्शन आ रहा है तो हम पेयर कर लेते हैं। पेयर करने के बाद फ्रेंड्स देखिए कनेक्ट हो गया है, यहाँ पे कनेक्ट क्लिक किया गया है और यहाँ पे रन इन बैकग्राउंड में क्या क्या रन कर रहा है वो सब यहाँ पे आपको दिखाएगा। तो यहाँ पे गो सेटिंग पे क्लिक करके आप चेक कर सकते हैं कि बैकग्राउंड में ये ऐप जो है क्या क्या यूज़ कर रहा है, क्या क्या रन कर रहा है, ठीक है। तो उसके बाद हमको यहाँ पे बैक चले जाना है। बैक जाने के बाद यहाँ पे देखिए जहाँ कनेक्ट का ऑप्शन आ रहा है वहाँ डिस्कनेक्ट का ऑप्शन आने लग गया है और यहाँ पे सीरीज नाइन कनेक्टेड लिख के आ रहा है ऊपर, आप देख सकते हैं। तो हमारा जो smartwatch है वो कनेक्ट हो गया है। यहाँ पे फ्रेंड्स मैं अगर ऊपर से स्क्रॉल करता हूँ तो यहाँ पे देखिए जो हमारा जो ब्लूटूथ के साथ भी कनेक्ट है और ऐप के साथ भी कनेक्ट है, ये यहाँ पे शो कर रहा है, ठीक है फ्रेंड्स। उसके बाद यहाँ पे आप देखिए सारी सेटिंग्स आपको दिख जाएंगी। तो यहाँ पे आंसर पे क्लिक कर देंगे तो ये है डिवाइस कनेक्टेड लिख रहा है, तो आंसर हो जाएगा अपने आप, आपको कोई दिक्कत नहीं आएगी, आपका जो कॉल है, ठीक है। उसके बाद यहाँ पे डायल सेटिंग का आपको ऑप्शन मिल जाता है। डायल सेटिंग पे क्लिक करने के बाद आप आसानी से बहुत सारे wallpaper को चेंज कर पाएंगे, लगा पाएंगे, यहाँ पे अपना फोटो भी लगा पाएंगे। जिस भी wallpaper को आपको लगाना है वहाँ पे आपको सिंपली क्लिक करना है। जैसे मैं यहाँ पे इसको लगाना चाहता हूँ या फिर मैं इसको लगाना चाहता हूँ, इसको कैंसिल कर देता हूँ, मैं इसको लगाना चाहता हूँ। लगाने के बाद यहाँ पे ओके पे हम क्लिक करेंगे तो यहाँ पे देखिए डायल सेटिंग हो रहा है और हमारा जो है कुछ ही समय में जो हमारा wallpaper है वो चेंज हो गया है, यहाँ पे इंस्टॉल हो गया है, आप देख सकते हैं, ठीक है। तो यहाँ पे आप आसानी से लगा सकते हैं, इंस्टॉल कर सकते हैं कोई सा भी wallpaper, आपको बहुत सारे हंड्रेड से ज़्यादा wallpaper आपको यहाँ पे मिल जाते हैं। अब बात करते हैं कि आप अपना फोटो यहाँ पे कैसे लगा सकते हैं। तो लगा सकते हैं बहुत ही आसानी से। यहाँ पे सबसे ऊपर ही आपको एल्बम और कैमरे का ऑप्शन यहाँ पे दिख रहा है, तो कैमरे पे क्लिक कीजिएगा तो अभी फोटो जो खींच के आप लगाना चाहते हैं तो लगा सकते हैं, या फिर आप एल्बम पे क्लिक करते हैं तो एल्बम पे क्लिक करने के बाद आपकी गैलरी यहाँ पे ओपन हो जाती है, ठीक है। तो यहाँ पे आपको गैलरी पे क्लिक करना है सिंपली। क्लिक करने के बाद आपकी गैलरी आपके सामने आ जाएगी। तो यहाँ पे आप कैमरे पे क्लिक कीजिएगा तो फोटो बहुत सारा आ जाएगा आपके सामने, कुछ इस तरीके से शो होने लग जाएगा, ठीक है। तो आप कोई सा भी फोटो यहाँ पे अपने हिसाब से लगा सकते हैं, जो फोटो आपको लगाना है, जो आपको फोटो पसंद है, ठीक है फ्रेंड्स। तो मैं ये फोटो लगाना चाहता हूँ तो मैंने इसको सिंपली सिलेक्ट कर लिया है यहाँ से। जैसे ही आप फोटो को सिलेक्ट करेंगे फ्रेंड्स कुछ इस तरीके से आपके सामने आ जाएगा, ठीक है। तो आप एडजस्ट भी कर सकते हैं इसको, ऐसे कुछ इस तरीके से आप इसको एडजस्ट भी कर सकते हैं। उसके बाद आपको यहाँ पे सिंपली टिक पे क्लिक कर देना है। क्लिक करने के बाद फ्रेंड्स देखिएगा कि आपका जो है फोटो यहाँ पे शो करने लग गया है, ठीक है। तो फिर से आपको फोटो पर टैप करना है। टैप करने के बाद यहाँ पे जो है डायल सेटिंग का ऑप्शन आपको मिल जाएगा। यहाँ पे you are sure to set face watch को चेंज करने के लिए आप श्योर हैं तो यहाँ पे ओके कर दीजिएगा। तो जो है आपका यहाँ से फिर से ऐप एंड डिवाइस बाईस परसेंट हो रहा है, यहाँ पे डायल सेटिंग का ऑप्शन आपको दिख जाएगा, ठीक है। तो जैसे ये हंड्रेड परसेंट होगा आपका जो smartwatch में आपका फोटो दिखने लग जाएगा, ठीक है फ्रेंड्स। तो यहाँ पे आपके smartwatch में भी शो कर रहा है, तो आप देखिए कुछ इस तरीके से जो है आपका फोटो शो कर रहा है। तो उम्मीद है फ्रेंड्स आपको फोटो लगाने की जो प्रक्रिया है वो समझ में आ गई होगी और आसानी से आप फोटो लगा पा रहे होंगे, ठीक है। अब चलते हैं बैक। बैक जाने के बाद फ्रेंड्स यहाँ पे टाइम का जो आप बारह आवर्स में करना चाहते हैं, चौबीस आवर्स में करना चाहते हैं, वो यहाँ पे आपको मिल जाता है। तो ये इसमें वर्क नहीं कर रहा है, इसमें सपोर्ट नहीं कर रहा है, ठीक है फ्रेंड्स। तो आप बारह आवर्स में नहीं कर पाएंगे, आपको चौबीस आवर्स में ही टाइम देखना पड़ेगा। अगर आप बारह आवर्स में करना चाहते हैं तो आपको ये वाली वॉच फेस रखनी होगी आपके सामने, जो आपको यहाँ पे मिल जाती है ये वाली, ठीक है। तो इसमें आपको बारह आवर्स का टाइम मिल जाएगा और इस तरीके से आपको देखना पड़ेगा। अगर आप चाहते हैं कि इसमें देखें बारह आवर्स में तो नहीं मिलेगा, आपको इसमें चौबीस आवर्स का ही मिलेगा, ठीक है। उसके बाद यहाँ पे बैंड ब्राइटनेस का आपको ऑप्शन मिल जाएगा, ठीक है। तो आप यहाँ पे लाइट को घटा बढ़ा सकते हैं अपने हिसाब से, ठीक है। यहाँ पे कंटिन्यू करेंगे तो लाइट कम हो गया है, आप देख सकते हैं आपके smartwatch में लाइट कम हो जाएगा। उसके बाद यहाँ पे अलार्म मिल जाता है, तो अलार्म आप लगा सकते हैं, ऑफ ऑन कर सकते हैं, यहाँ पे सेव कर सकते हैं, टाइम अपने हिसाब से आप लगा सकते हैं। यहाँ पे यहाँ पे सिटेंडरी रिमाइंडर मिल जाता है, तो यहाँ पे क्लिक करने के बाद आप कितना देर बैठे हैं, आपको ऑफिस वर्क है, आप चाहते हैं एक घंटे बाद हमको अलार्म करे वाइब्रेट करके बताए, तो आप यहाँ पे लगा सकते हैं सिटेंडरी रिमाइंडर में। उसके बाद फ्रेंड्स यहाँ पे हार्ट रेट सेटिंग का ऑप्शन आता है, तो सेंसर फेक है तो सेंसर से रिलेटेड हम वर्क नहीं करेंगे। इसका सेंसर फ्रेंड्स फेक आता है, मैंने अनबॉक्सिंग वाले वीडियो में बताया था आपको, ठीक है। तो आप इसका सेंसर से रिलेटेड जितने भी काम है वो सब बेकार है, तो उसके चक्कर में हम नहीं पड़ेंगे। यहाँ पे ऐप पॉजेस का आपको ऑप्शन मिल जाता है, ठीक है। तो यहाँ पे आप जो है व्हाट्सएप का, फेसबुक का नोटिफिकेशन लेना चाहते हैं तो यहाँ से आप इसको ऑन कर सकते हैं, यहाँ पे ओके कर दीजिएगा तो आपको लेके चले जाएगा नोटिफिकेशन एक्सेस में। तो हम यहाँ पे फ्रेंड्स daily fit app को यूज़ कर रहे हैं, तो हम इसको ऑन कर देंगे, यहाँ से अलाउ कर देंगे तो हमारा ये परमिशन ओके हो जाएगा। उसके बाद हम यहाँ से बैक जाएंगे तो हम देखेंगे कि हमारा जो व्हाट्सएप का जो नोटिफिकेशन या फिर मैसेज का जो ऑप्शन है वो ऑन हो चुका है। आप यहाँ से फेसबुक का ऑन कर सकते हैं, कॉल का, मैसेज का, जो चाहे ऑन कर सकते हैं, आपको कोई भी दिक्कत यहाँ पे नहीं आएगी, ठीक है फ्रेंड्स। इस तरीके से आप देख सकते हैं, तो ऑन कर सकते हैं आप। उसके बाद आपका जो व्हाट्सएप का मैसेज है आपके smartwatch में शो करने लग जाएगा। उसके बाद यहाँ पे आपको मिल जाता है बैकग्राउंड में क्या क्या रन कर रहा है, आप देख सकते हैं। उसके बाद फ्रेंड्स यहाँ पे फाइंड ब्रांड पे आप क्लिक करते हैं तो आपके smartwatch में यहाँ पे शो करेगा कि ये smartwatch यहाँ है, वाइब्रेट भी करना चाहिए इसको, लेकिन ये वाइब्रेट नहीं कर रहा है। तो चाइनीज smartwatch में फ्रेंड्स कुछ भी पॉसिबल हो सकता है, कुछ भी वर्क करेगा नहीं करेगा ये आपको देखना है। उसके बाद आपको चेक करना है कि आपको smartwatch को रखना है कि नहीं रखना है, ठीक है फ्रेंड्स। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं। उसके बाद यहाँ पे साइलेंट मोड का ऑप्शन मिल जाता है, तो इसको ऑन कर दीजिएगा तो साइलेंट रहेगा, ठीक है। उसके बाद यहाँ पे आपको मिल जाता है flip wrist to light screen, इसको ऑन रखिएगा। इसको ऑन कर देने के बाद फ्रेंड्स जब आपकी लाइट बंद हो जाएगी ना, ऐसे smartwatch को हिलाइएगा तो आपके स्क्रीन पे ऑटोमेटिक लाइट आ जाएगी, आपको कोई भी बटन यहाँ पे दबाने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी। इसको ऑन कर देने के बाद एक बार ऑफ होता है तो मैं आपको दिखा देता हूँ।
तो देखिए यहाँ पे लाइट बंद हो गई है। अब यहाँ पे मैं इसको ऐसे करूँगा, ऐसे हिलाऊंगा तो लाइट अपने आप आ जाएगी। बटन मैंने नहीं दबाया है, आप देख सकते हैं। तो इसको आप ऑन करके रखिएगा। उसके बाद यहाँ पे आपको अलार्म मिल जाएगा, जब 10% से पावर नीचे जाएगा आपके smartwatch का तो आपको phone में बता देगा, फिर smartwatch में आपको शो हो जाएगा कि 10% से नीचे है। तो उम्मीद है फ्रेंड्स आपको ये वीडियो पसंद आई होगी। अगर वीडियो पसंद आई तो वीडियो को लाइक जरूर कर दीजिएगा और चैनल को भी सब्सक्राइब कर सकते हैं आप। फ्रेंड्स मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद।